Savi हो गई है kidnap. आखिरकार कौन है इन सब के पीछे और ईशान की शादी किसी और के साथ फिक्स हो गई है? इन सब बातों से अब सभी की जिंदगी होने वाली है उथल पुथल। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो में आज आपको पता चलने वाला है कि गुम है किसी के प्यार सीरियल में इतने सारे ट्विस्ट और टर्न्स आने वाले हैं कि आप लोग भी शॉक हो जाएंगे। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल crispy bollywood की क्रिस्पी खबरों में। गुम है किसी का प्यार शो में फाइनली ऐसा मोड़ आने लगा था जिसमें लगा था कि Savi और ishaan एक दूसरे के करीब आ रहे हैं, शायद अब इनकी लव स्टोरी थोड़ी सी आगे बढ़ेगी, लेकिन मेकर्स ने तो कुछ और ही फिक्स कर रखा था। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin दो बड़े ट्विस्ट जो कि मेकर्स ने रेडी किए हैं, जिनकी वजह से आने वाले एपिसोड होने वाले हैं धमाकेदार। तो बात करते हैं पहले ट्विस्ट की। तो दोस्तों, Savi का kidnap हो चुका है। जी हाँ, Savi को किसी ने kidnap कर लिया और वो कौन है? तो वो है सैम। सैम ने अपनी पुरानी दुश्मनी का बदला लेने के लिए Savi को kidnap कर लिया है और kidnap ही नहीं, वो Savi के साथ जबरदस्ती शादी करने की तैयारी में लगा हुआ है। बात फिलहाल ishaan को पता चल चुकी है कि Savi kidnap हो गई है। अब देखना बड़ा दिलचस्प होने वाला है कि ishaan Savi को बचा पाएगा। क्या ishaan सही वक्त में पहुंच के Savi की शादी रोक देगा? क्या ishaan सैम को सजा दिला पाएगा? और वहीं पे बात करूंगी मैं दूसरे बड़े ट्विस्ट की। तो दूसरा ट्विस्ट भी शादी से ही जुड़ा हुआ है, लेकिन इस बार Savi की नहीं, ishaan की। जी हाँ दोस्तों, हम सबको लगा था कि रीवा की एंट्री बस ऐसे नॉर्मल है, ठीक है, थोड़ा सा लव ट्रायंगल दिखेगा, लेकिन मेकर्स ने तो कुछ बड़ा ही प्लान कर रखा था। अब बात आ चुकी है ishaan की शादी पर और रीवा के साथ ishaan की शादी दोबारा से फिक्स हो गई है। पहले एक बार रीवा ishaan के साथ सगाई तोड़ के को छोड़ के जा चुकी थी, लेकिन फिर से उनकी शो में री एंट्री करवाई गई जब जब ishaan के दिल में Savi के लिए प्यार उमड़ रहा था। इसी बीच अब पता चला है कि ishaan और रीवा की शादी फिक्स हो चुकी है और रीवा ने एज अ फ्रेंड Savi को कॉल करके ये बोल दिया है कि उसे उसके भगवान मिल गए हैं और उन दोनों की शादी फिक्स हो गई है, तुम्हें ज़रूर आना है। तो Savi ने भी शादी में आने का वादा तो कर दिया, लेकिन Savi को ये नहीं पता कि जिस लड़के से रीवा शादी करने वाली है वो लड़का कोई और नहीं ishaan है। तो दोस्तों, आने वाले जो एपिसोड होने वाले हैं वो होने वाले हैं बहुत ही बवाल। देखने में बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा कि ishaan, Savi और रीवा इन तीनों के लव ट्रायंगल का क्या होगा। मुझे तो बड़ा एक्साइटमेंट हो रखा है कि भाई ishaan और रीवा जब मंडप में होंगे, Savi को जब ये सब पता चलेगा तो उसका क्या रिएक्शन होता है। आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि इतने सारे ट्विस्ट आने के बाद आप लोगों को क्या लगता है कि ishaan और Savi की लव स्टोरी अब कहाँ पहुँचने वाली है। चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और मिलेंगे बहुत जल्द एक और नए अपडेट के साथ। धन्यवाद।